अगली बड़ी खबर मुंबई से सटे मीरा रोड से, जहां श्रद्धा वॉकर हत्याकांड जैसा सनसनीखेज मामला सामने आया है। सोसाइटी के फ्लैट से लिव इन रिलेशनशिप में रह रही महिला की टुकड़ों में लाश मिली है। लाश को ठिकाने लगाने के लिए आरोपी शव के टुकड़े करता था, उसे कुकर में उबालता था और फिर मिक्सर ग्राइंडर में उसे पीस कर उसे ठिकाने लगाता था। लेकिन जब फ्लैट से बदबू आने लगी तो आसपास के लोगों ने इसकी शिकायत पुलिस से कर दी। पुलिस ने जब फ्लैट पर धावा बोला तो अंदर से महिला की लाश के कई टुकड़े मिले। फिलहाल पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है और घर से लाश को काटने में इस्तेमाल करने वाला कटर और दूसरी चीजें भी जब्त कर ली है।
के बॉडी के श्रद्धा वॉकर की तरह टुकड़े किए गए।
आज यहाँ गीता आकाशदीप सोसाइटी में एक न्यू इंफॉर्मेशन आई थी कि एक घर से बदबू आ रही है, तो मौके पे पुलिस ने आके यहाँ पे दरवाज़ा खोला तो एक लाश मिली है जिसमें उसके पीसेस किए गए मिले हैं। इसमें जो लिव इन रिलेशन में एक कपल था, जो कि बंदा है मनोज साने करके और उसकी वाइफ थी सरस्वती वैद्य करके। सरस्वती वैद्य की उसने हत्या की है और उसमें उसका डिस्पोज ऑफ करने के लिए उसका पीसेस करने का ट्राई किया है, ऐसा प्राइमरी इन्वेस्टिगेशन में निष्पन्न हुआ है।
हालांकि इस मामले में सूत्रों के हवाले से एक और बड़ी बात कही जा रही है। कहा यह जा रहा है कि दोनों पार्टनर में पिछले कुछ दिनों से किसी बात को लेकर झगड़ा हो रहा था। इससे तंग आकर महिला ने जहर खाकर आत्महत्या कर ली और इसके बाद लाश को ठिकाने लगाने के लिए आरोपी मनोज साने ने हैवानियत की सारी हदें पार कर दी। वो शवों के टुकड़े फेंकने के लिए जिस बाइक का इस्तेमाल करता था, पुलिस ने वो जब्त कर ली है। बेहद हैरान कर देने वाला ये मामला, जहां पर लिव इन रिलेशनशिप में थे ये दोनों और कैसे इस महिला के शव के टुकड़े किए गए। अभी तक तो ये लगता था कि टुकड़े कर देना ही बहुत ही घिनौना कृत्य है, लेकिन टुकड़े कर देने के बाद टुकड़ों को उबालना, जिससे कि वो आसानी से पीसा जा सके मिक्सर ग्राइंडर में, ये और ज्यादा चौंकाने वाला खुलासा है। हालांकि जब आस पड़ोस के लोगों को इस घर से बदबू आने लगी तो उन्होंने पुलिस में शिकायत कर दी। मनोज साने, जिसकी उम्र छप्पन साल है, और पीड़ित सरस्वती, उसकी उम्र बत्तीस साल थी, उसका इतना बेरहमी से अब कत्ल कर दिया गया या फिर उसने आत्महत्या कर ली, लेकिन दोनों ही सूरतों में शव के टुकड़े करना और फिर उसे उबालकर पीसना, ये वाकई में सनसनीखेज है, हैरान कर देने वाला है। आकाशदीप सोसाइटी के फ्लैट नंबर सात सौ चार में ये पूरी वारदात घटित हुई और जिस बाइक पर बैठकर मनोज साने इन शवों को, इन टुकड़ों को, या फिर मैं ये कहूँ कि ये जो पीसा हुआ पार्ट था सरस्वती का, उसे ठिकाने लगाने के लिए जाता था, वो बाइक भी बरामद कर ली गई है।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।